हेलो बेटा, आज हम दिल्ली के बारे में बात करेंगे, तो चलो शुरू करते हैं बेटा। आप दिल्ली को आधुनिक भारत की राजधानी के रूप में देखते रहे हैं। क्या आपको मालूम है कि यह शहर एक हज़ार साल से भी ज़्यादा समय तक राजधानी रह चुका है? इस दौरान इसमें छोटे मोटे अंतराल भी आते रहे हैं। यमुना नदी के बाएं किनारे पर लगभग 60 वर्ग मील के छोटे से क्षेत्रफल में कम से कम चौदह राजधानियां अलग अलग समय पर बसाई गई। आधुनिक नगर राज्य दिल्ली में घूमने पर इन सारी राजधानियों के अवशेष देखे जा सकते हैं। इनमें बारहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के बीच बसाए गए राजधानी शहर सबसे महत्वपूर्ण थे। इन सारी राजधानियों में सबसे शानदार राजधानी शाहजहां ने बसाई थी। शाहजहानाबाद की स्थापना 1639 में शुरू हुई। इसके भीतर एक किला महल और बगल में सटा शहर था। लाल पत्थर से बने लाल किले में महल परिसर बनाया गया था। इसके पश्चिम की ओर चौदह दरवाजों वाला पुराना शहर था। चांदनी चौक और फैज बाजार की मुख्य सड़कें इतनी चौड़ी थी कि वहां से शाही यात्राएं आसानी से निकल सकती थी। चांदनी चौक के बीचों बीच नहर थी। घने मोहल्लों और दर्जनों बाजारों से घिरी जामा मस्जिद भारत की सबसे विशाल और भव्य मस्जिदों में से एक थी। उस समय पूरे शहर में इस मस्जिद से ऊंचा कोई स्थान नहीं था। शाहजहां के समय दिल्ली सूफी संस्कृति का भी एक अहम केंद्र हुआ करता था। यहाँ कई दरगाह, खानकाह और ईदगाह थी। बड़े बड़े चौराहों, टेढ़ी मेढ़ी गलियों, खामोश कुल देसेक कुल देश एक वो स्थान होता है बेटा, ऐसा रास्ता जो एक जगह जाकर बंद हो जाता है। और जलधाराओं पर दिल्ली वालों को नाज था। शायद इसलिए मीर तकी मीर ने कहा था, दिल्ली की सड़कें महज सड़कें नहीं हैं, वे तो किसी चित्रकार की एल्बम के पन्ने हैं। लेकिन यह भी आदर्श शहर नहीं था। इसके ऐशो आराम भी कुछ लोगों तक ही सीमित थे बेटा। अमीर और गरीब के बीच फासला बहुत गहरा था। हवेलियों के बीच गरीबों के असंख्य कच्चे मकान होते थे। शायरी और नृत्य संगीत की रंग बिरंगी दुनिया आमतौर पर सिर्फ मर्दों के मनोरंजन का साधन थी। त्योहार और जल जलसे और जुलूसों में जब तक टकराव भी फूट पड़ते थे, वो अलग थे बेटा। तो ये था बेटा पुरानी दिल्ली यानी दिल्ली की कहानी part -1 बेटा। I hope बेटा समझ में आया होगा। Thank you बेटा।